सरकार की ओर से जारी आदेश के अनुसार प्रशासन द्वारा निजी कोचिंग बंद कराने की कोशिश करने पर बिहार के सासाराम जिले में जबरदस्त बवाल हो गया। नगर परिषद के कार्यपालक अधिकारी को खदेड़े जाने के बाद शहर की सड़कों पर आगजनी और रोड़ेबाजी होती रही। इस बीच पूरा बाजार बंद हो गया। हंगामा कर रहे छात्रों ने पुलिस की गाड़ियों पर भी हमला कर दिया। नगर थाने की गाड़ियों में भी तोड़फोड़ की गई। सासाराम कलेक्ट्रेट और पोस्ट ऑफिस चौक पर भी जमकर बवाल हुआ। पूरी सड़क पर ईंट और रोड़े बिखरे पड़े थे। स्थिति बिगड़ने के बाद बड़ी तादाद में पुलिस बलों को सड़क पर उतारा गया है। साथ ही नौ छात्रों को गिरफ्तार करने की भी सूचना मिली है। बताया गया है कि पुलिस ने लाठीचार्ज कर उपद्रवियों को खदेड़ने की कोशिश की। छात्रों ने कई सरकारी भवनों और स्मारकों को भी नुकसान पहुंचाया है। आपको बता दें कि ये सब इसलिए हुआ कि सरकारी आदेश के अनुसार कोचिंगों को कोरोना की वजह से बंद कराया जा रहा था। सासाराम नगर थाना क्षेत्र के गौरक्षणी मोहल्ले में कोचिंग बंद कराने के लिए नगर परिषद के कार्यपालक पदाधिकारी अभिषेक आनंद जब वहां पहुंचे तो छात्रों ने उनका प्रतिरोध किया। इसके बाद उनकी गाड़ी में तोड़फोड़ की। अधिकारी वहां से किसी तरह अपनी जान बचाकर भागे। इसके बाद छात्रों ने पूरे शहर की सड़कों पर विरोध प्रदर्शन शुरू किया, जो बाद में जाकर आगजनी और हंगामे में बदल गया। हंगामा कर रहे छात्रों ने सासाराम आरा स्टेट हाईवे को भी जाम कर दिया।
अब
अरे गुटुलिया वाला।